और दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal की गिरफ्तारी के बाद आम आदमी पार्टी और बीजेपी में घमासान जारी है। दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ED की हिरासत में है। शराब घोटाले में गिरफ्तार Arvind Kejriwal ने मंगलवार को ED हिरासत से दूसरा निर्देश जारी किया। अब इसी आदेश पर आम आदमी पार्टी फंसती नजर आ रही है। ED हिरासत से केजरीवाल के आदेश को लेकर पहले बीजेपी ने शिकायत दर्ज कराई और उपराज्यपाल से भी शिकायत की।
मंगलवार को देश की राजधानी दो सियासी दलों के विरोध प्रदर्शनों की गवाह बनी। शराब घोटाले में ED द्वारा मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal की गिरफ्तारी के खिलाफ आम आदमी पार्टी सड़कों पर उतरी तो वहीं भाजपा केजरीवाल के इस्तीफे की मांग को लेकर हुंकार भरती नजर आई। आम आदमी पार्टी के प्रदर्शन को देखते हुए दिल्ली पुलिस ने कड़ी सुरक्षा व्यवस्था की थी। पीएम आवास के घेराव का नारा देकर पटेल चौक मेट्रो स्टेशन के पास जमा हुए कार्यकर्ताओं को दिल्ली पुलिस ने धारा 144 का हवाला देकर वहां से हटाया। आम आदमी पार्टी सड़क के साथ साथ सरकारी कामकाज में भी सियासत करने का प्रयास करती दिखाई दी। दिल्ली सरकार में मंत्री सौरभ भारद्वाज ED की हिरासत में चल रहे Arvind Kejriwal के दूसरे शासनादेश का ऐलान करने के लिए मीडिया के सामने आए। उन्होंने कहा कि केजरीवाल को अब भी जनता ही की फिक्र है।
आज हिरासत में है तो भी दिल्ली के लोगों के स्वास्थ्य की चिंता है। उन्होंने एक डायरेक्शन मुझे भेजी है कि सीएम साहब ये जान के बेहद व्यथित हैं कि दिल्ली के कई अस्पतालों में और मोहल्ला क्लिनिकों के अंदर दवाइयाँ उपलब्ध नहीं हैं।
इस पर भाजपा ने करारा पलटवार करते हुए केजरीवाल पर ड्रामा करने का आरोप लगाया। भाजपा ने कहा कि केजरीवाल ED की हिरासत में हैं और ये शासनादेश जनता को गुमराह करने के लिए है। भाजपा ने इसके खिलाफ दिल्ली के उपराज्यपाल के साथ साथ ED का भी दरवाजा खटखटाया है। भाजपा ने इनके सामने शिकायत दर्ज कराई है।
आज मैंने दिल्ली के उपराज्यपाल और इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट को आतिशी जी और उनके साथियों के खिलाफ कंप्लेंट की है, जिन्होंने मुख्यमंत्री जी के नाम से एक इलीगल ऑर्डर दिखाया और यह कहा कि दिल्ली के मुख्यमंत्री का ऑर्डर है और मुख्यमंत्री जी ने ED कस्टडी में जेल में रहते हुए ये ऑर्डर पास किया है। ये टोटल इलीगल था, अनकॉन्स्टिट्यूशनल था और ये मुख्यमंत्री के ऑफिस का मिसयूज है। ये क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी है दिल्ली के लोगों के साथ, दिल्ली के मुख्यमंत्री के दफ्तर के साथ और दिल्ली की चुनी हुई सरकार द्वारा अपने मुख्यमंत्री के पद का दुरुपयोग किया जा रहा है, जबकि ED की कस्टडी में रहते हुए Arvind Kejriwal कोई ऑर्डर भी नहीं पास कर सकते और ऐसा कोई प्रावधान और ऐसी कोई स्टैच्यू नहीं है।
सीएम के इस्तीफे की मांग करते हुए भाजपा ने बड़ा विरोध प्रदर्शन किया। सचिवालय की तरफ बढ़ रहे भाजपा कार्यकर्ताओं को रोकने के लिए दिल्ली पुलिस ने उन पर पानी की बौछारें छोड़ी। पुलिस ने दिल्ली भाजपा के अध्यक्ष सहित कार्यकर्ताओं को हिरासत में ले लिया। भाजपा लगातार कह रही है कि केजरीवाल को पद छोड़ना होगा।
Arvind Kejriwal का इस्तीफा लेकर रहेंगे। पुलिस अपना काम करे, लेकिन केजरीवाल का इस्तीफा लेकर रहेंगे। केजरीवाल को इस्तीफा देना होगा, केजरीवाल को इस्तीफा देना होगा।
दिल्ली का बेड़ा गर्क कर दिया।
आज नौ साल बाद उनको याद आ रहा है कि हाँ, पानी नहीं दे पाए, सीवर नहीं दे पाए, आज कह रहा है बिजली दवाई नहीं दे पाए। तो ऐसे भ्रष्टाचारी को यथाशीघ्र उसका इस्तीफा हो, नहीं तो उसको बर्खास्त किया जाए।
कभी शराब घोटाले में केजरीवाल के खिलाफ मोर्चा खोलने वाली कांग्रेस के सुर अब बदले हुए हैं। जानकारों का कहना है कि चुनावी सियासत की मजबूरी ने कांग्रेस को इस मामले में बदल दिया है।
उनको ये लगा कि केजरीवाल को अरेस्ट करने के बाद इंडिया अलायंस टूट जाएगा, कमजोर हो जाएगा, और वो हुआ नहीं और मुस्तैदी से कांग्रेस खड़ी है अपने पार्टनर्स के साथ। तो जो भी कोशिश करेंगे भारतीय जनता पार्टी, उसका कोई असर नहीं होने वाला दिल्ली में।
एक तरफ सड़कों पर सियासत हो रही है तो दूसरी तरफ शराब घोटाले की जांच भी तेजी से जारी है। इस मामले की एक और प्रमुख आरोपी और बीआरएस नेता के कविता को मंगलवार को भी राहत नहीं मिली। ED द्वारा उनकी हिरासत खत्म होने के बाद उन्हें दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट में पेश किया गया। वहां से अदालत ने उन्हें चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में दे दिया। के कविता की जमानत अर्जी पर एक अप्रैल को सुनवाई होगी। उधर अदालत से राहत पाने का इंतजार कर रहे केजरीवाल की अर्जी पर दिल्ली हाईकोर्ट बुधवार को सुनवाई करेगी। केजरीवाल ने याचिका में अपनी गिरफ्तारी और रिमांड को चुनौती दी है। Bureau report, DD news.
28 तारीख तक ED की कस्टडी में है Arvind Kejriwal, लेकिन उसी दौरान दो दो आदेश जो पास किए गए हैं, जो पहुंचाए गए हैं अपने मंत्रियों तक, ED की कस्टडी से बाहर आए हैं, उसे लेकर लगातार विवाद बढ़ रहा है। इसी पर होगी चर्चा। वक्त एक छोटे से ब्रेक का है। ब्रेक के बाद देखते रहिए DDNews.